स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक कर देख ताकि हमारे आने वाली वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थे और संदर्या स्वास्थे को टोन कर यंग और हल्दी बनाए रखने में मदद करता है बेबी वाल में कई ऐसे न्यूट्रियंट्स पाई जाते हैं जो इसकिन की ड्राइनेस को दूर कर इसकिन की नमे को बनाए रखते हैं इसके साथ ही हल्दी पाउडर का इस्तमार त्वचा पर पड़े दा वह खिला खिला नजराने लगता है हल्दी पाउडर सभी स्किन टाइप के लिए सुटेबल माना जाता है और इसे लगाने से कोई साइट इफक्ट भी नहीं होता है यू तो पेबी और और हल्दी पाउडर को अलग-अलग बिस्तमाल में लाय जा सकता है लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो फाइदा कई गुणा बढ़ जाता है तो फिर बेबी और हल्दी पाउडर को अपने चेहरे पर कैसे अपलाई करना है इसके बार में जाने के लिए बने रेस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में एक चमच बेबी ओयल ले ले इसके बार इसमें एक चोड़ाई चमच हल्दी पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर ली जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इस अपने फेस पर अपलाई कर ले इसे अपने फेस पर लगाने के लिए अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर ले इसके बाद कॉटिन की सहायता से इसे अपने पुरे फेस पर अपलाई कर ले कुछ देरी से लगा रहने दे ताकि या इसकिन में एब्सर्ब हो सके फिर पानी से चेहरा धोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए वीक में दो से तीन दिन इस पैक को जरूर ट्राय करें बेबी और हल्दी पाउडर का पैक इसकिन के लिए काफी फैद बन माना जाता है इस पैक के नियमित इस्तेमाल से चेहरे पर पड़ी दाग धबे दूर हो जाते हैं जुडियां वह जाईयां नहीं होती हैं साथी चेहरा जवा वह खिला-खिला नजराने लगता है तो फिर आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशे ही पसंद आया होगा हमारे नए ने स्वास्ति और संदर्य संबंदी जानकारियों को पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारी वीडियो पसंद आई हूँ तिसे लाइब और शेयर जरूर करें ताकि इसे त